कि और कॉंग्रेस का नाम दे रहे हैं तो मैं समझता हूं इससे बड़ी मुखता नहीं है अगर कोई आज थोड़ा राजनीती का स्वरूप बदला है या फिर वही स्वरूप है और उसे बार-बार बदलने की कोशिश और बार-बार अपने पक्ष में लाने की कोशिश या बीजेपी की ओर से होती है बेसिक प्रिंस्पर्स तो हमेसा सेव रहते हैं मैंने आपको बताया अखबर ने भी अगर नाम चेंज किया था शोशियों पोलेटकल और रिलीजियस माइलेज लेने के लिए उसके यही तीन गेन होते है ना यही मायावती जी ने भी किया यही कॉंग्रेस ने सारी पार्ट मुद्धा भी है इसके लावाँ जो तमाम और मुद्धे होते हैं जिन पर चुनाओ लड़ा जाता है यह कहा जाता है कि सभी पार्टिया उस पर चुनाओ लड़ा है विकास हो आपको बताओं जो पॉलेटकल इन्वारेनमेंट है पॉलेटकल एको सिस्टम इस वक्त इंडि क्योंकि हमारे पूर्वा चाहिए तो उनके नाम पर होना चाहिए अगर ने बदला तो अब देश के हिसाफ से दूसरा आप देखें किलिंग मैनी वर्ग्स बिद वन इस्टोन यानि एक टीर से कही शिकार बॉइलिंग दा वाटर आपनी तुरंट खॉलने नहीं लगता है विजेपी अब योगी जी ने क्या बोला ताज महल का नाम बदल के राम महल कर दूगा एक सेंसेज़न इसने छोड़ा है मतलब योगी जी ने चोड़ा अब दीरे-दीरे ये वायल करेंगे उन्होंने नाम और भी बता उन्होंने नाम क्योक्ता भी बताई रama डुर देखि यही तो BJP की माइक्रो लेवल की स्टेटजी है, जो की साइको सोमेटिक स्टेटजी लोगों को, मतलब उनके वैचारित भावनाओं के साथ बाधना, यह BJP की स्टेटजी है, अब इन्होंने एक के बाद एक मुद्दे जो है छोड़े हुए है, और दूसरी चीज आप देखि जब महाल गरम होगा, तो कुछ class of voters जो है definitely उनके साथ जुड़ते हैं, वो जो सोय रहते हैं, वो जाकते हैं, active होते हैं, कुछ दिन मुद्दा गरम करने के बाद फिर देखेगी कि यह मुद्दा positive way में जा रहा है, तो वो नाम बदल देगी या उस मुद्दे को main election के मुद् वोट बैंक गें, मतलब आपको अपने टास्क दो है, एक तो अपने वोट बैंक को इस्थिर लखना वो तूट के कहीं और नहीं हुए, बाधना तो है और बिपक्ष के जो वोट बैंक है, जो दूसरे लोग हैं, उनको गें करना, अपने में शामिल करना, कैसे, ऐसे sensational मुद वो एक इंसान है और भावना प्रधान होता है, हम सब लोगों के अंदर different तरीके के psychological भावना बड़ी प्रधान होती है, दूसरी पाटियां भी तो इसका इस्तमाल करती है, दूसरी पाटियां भी तो इस्तमाल करती है, सवाल यहां पर BJP पर इसलिए उठ रहा है, कि वो शे आंसर सीट में आंसर लिखना, आप कुछ भी लिख दो पास नहीं हो जाओगे, BJP उसी आंसर को आंसर सीट में बहुत अच्छे तरीके से strategic way में रहती है, BJP से ही समझ लेते हैं कि यह आप राजनितिक रणनीती है आपकी या किसी साजिश किता हैं जैसा कि Congress के शब्दों में बहुत-बहुत स्वागत हैं, नाम करण पर राजनीती हो रही, इस राजनीती की शुरुआर क्या वाकई BJP ने की है? उसका मैं जवाब दे दूँ कि क्या इसकी शुरुआत BJP ने की है, तो मैं बोलूँगा नहीं, अकबर ने प्रयाग राज का नाम है लाहाबाद कर दिया, मोटिव क्या था, उसी जमाने से सपा, बसपा, Congress सब ने बहुत सारे नाम चेंज किये, सेम मोटिव जो अकबर के टा रही है और advanced level पे कर रही है, अपने vote bank को साधने के लिए, इसमें ये भी हो सकता है कि अपनी बीफलता, यानि उतने टास्क इनके complete शायब नहीं हुए, जो इन्होंने प्रामिस किया था, जो जिक्र यहाँ पर Congress और इसकी दोनों ही पार्टिया कर रही है, ये एक damage control का भी बह को के जाएगा, पांच साल में गौर्मेंट ने जो commitment किया था, मोधी गौर्मेंट ने जो commitment किया था, लेकि चुनाओं में इनका जो गोसला पक्र होता है, commitment बहुत ज़्यादा हो गए, कुछ एक example की 50,000,000 रुपए दे देंगे, विश गुरू बना देंगे, ठीक है, करके, डिफरेंट मुद्धे उचाने के, अब क्या करें, अब वोटर को इंगेज रखना है, कि कुछ नो कुछ ऐसे, इस्पिली एक्टिविटी करना है, आपी की बातों से सवाल निकालता हूँ, प्रदी भटनागर जी, कि जनता को इंगेज करने के लिए, कोई ने कोई ए एक ऐसा मुद्धा चाहिए, जो विकास की रहा पर न निकले, जो बिजली पानी या फिर रोटी कपड़ा मकान, इन सब की बात ना करे, यहाँ पर मुद्धा होना चाहिए, राम मंदिर का नाम बदलने का, इसकी टाइमिंग को लेकर यहाँ पर सवाल उठ रहा है, प्रती तनी मज़े होए खिलाडी तो आप लोग है, इतने मज़े होए खिलाडी तो है, उत्तर प्रदेश में अगर नाम बदला जा striking किसी शहर शहर का, इसकी जिले का, तो तो वे साथ कर Name गर शाय दो में, प्रभी देंखिए, बाला में अग्राम की नाम की सभी तिसका नाम अगर बुरा नहीं नहीए अगर mughal शाषन में अगर अपने अपनी चलाई आंके को किया तो आज अगर योगी जीन नहीं काम जो हाँ नहीं को भी तो सभाए यहाँ शाषन में नियुक्त है उजब नाम तौन मिला ठीक है इसे इससे कितर से कितना इत्फाकर रखतें हैं अभीतोष जी अगर नाम बदन्य से ही विकास होता हो या इलाबाद का या तमाम और सहरों का बेरोजगारी खतम होती हो जमीन के मुद्दे खतम होते हो दुनिया भर का जो ब्रश्टा चार है ये खतम होता हो सडके ठीक होती हो विजली पानी की विएस्था अच्छी होती हो मुद्ध्र खतम हो गया or कि लोगों का ध्यान भटक गया नो शारे बुद्धों से बाकी के सारे आपने नियुक्ष जो बताए वो एक तरफ है जांता मूर्व नहीं है यह पीजएपी वाले समझे जनता मूर्व नहीं है मेरा पेट तप भरह का जब मुझे रोजगार मिले मंदीर बनाका मंदिर बना था न करते करते घृब थोड़े से विबातित बोल किस तरीके से बोल रहे थे किसी अप्रदेश की मुखमंत्री के लिए वो टिपड़ी कर रहे वो उनको याद रखना चाहिए थे कि नहीं यह बताई यह पार्टी लाइन अबू आजमी साहब को भी मेरा कहना है कि उन्हें भी मर्यादा मरे के भाशन देना चाहिए कोई भी कोई भी पार् होती हो या जिससे उसका खुद का इस्तरखराब होता हो यह सभी पार्टियों के लिए एक मर्यादा होनी चाहिए जो कि आज देश में बहुत खतम कर दे सभी पार्टियों ने कर दिये बीजेपी के तमाम नेताय से बयान देते सुबर शाम तक कोई पूछने वाला नहीं है सत्ता में इनकी ज़्यादा जिम्मेदारी बनती है ठीक है शान मुहमद जी यहाँ पर जिस तरीके से एक नई तरीके की राजनीती की परिभाशा गड़ी जा रही है बीजेपी की ओर से कि टाइमिंग को लेकर यहाँ पर देखे सवाल उठ रहा है कि इस समय ही क्यों पहले या फिर लोग सभा चुनाओं के बार टाइमिंग देखिए बीजेपी की सोची समझीए साजी से अब चुनाओं नजदीक है और कॉंग्रेस पार्टी एक तो हिंदू मुतिम का दिखावा नहीं करती पहली चीज़ यह लोग जो दिखाना चाहते हैं कि हम हिंदू के हमदर् बात है हजारो करोर रुपए जो इन्वेस्ट किया है यह समय हिंदूस्तान का और उत्तर प्रदेश की जो आर्थ विवस्ता है वो इतनी मजबूत नहीं है जो जिलों के नाम बदलने वो पैसा खर्च किया जाए नोजवानों के रोजगार में यदि कॉंग्रेस पार्टी क कि समझें आप तो कॉंग्रेस पार्टी रोजगार पे किसानों पे और आम आदमी का ख्याल रखती है बाद में धार्मिक होना एक अलग चीज़ है आप अपने धरम के रक्षा किसानों का फायदा कहा हुआ सर्कार तो आपकी थी किसानों का पायदा करोड उपेका किसानों क किसान को गाउं में रोजगार मिला कॉंग्रेस पार्टी भावनात में हमला नहीं करते किसी पर कि हम धरम के रक्षा या धरम के हम ठेकेदार है धरम का ठेकेदार कोई नहीं हो सकता तो राजी उजी ने को 66 में राम मंदर का खुलवा दिया फिर ताला क्या राजी दी एके मिशा जी एके मिशा जी देखिए आप से पूरा इस समय का जो महौल बन रहा है इस वक्त लोगसभा चुनाओ के मद्दे नजर उसको किस तरीके से देखा जाए क्योंकि नाम बदले जा रहे हैं एक तरफ इसके अलावा राम मंदर का मुद्दा जो जोड़ शोर से इस वक्त सियासत को गर्माने काम कर रहा है वो मुद्दा भी है इसके लावा जो तमाम और मुद्दे होते हैं जिन पर चुनाओ लड़ा जाता है यह कहा जाता है सभी पार्टिया उस पर करती है जो दूसरी बीपद्शी पार्टियां समझ नहीं पा रही है इसमें नाम बदलने में तीन अलग अलग पार्ट है सर पहला नाम बदला जाना चाहिए तो मैं बोलूंगा हाँ बदला जाना चाहिए क्योंकि हमारे पूर्वा जाहे तो उनके नाम पे होना चाहिए एक सेंसेसन इसने छोड़ा है मतलब योगी जी ने छोड़ा अब दीरे यह वायल करेंगे अपने नाम की प्योगता भी बता है यही कोई अपने बचों का नाम रामार और दोर्योधन नहीं रखता बस्पा ने भी नाम बदला लेकिन पहले नाम कैसे बदले जाते थे गजट हो गया, सरकारी बिल पास हो गया, खतम, चर्चे नहीं होती थी, एक दिन अकबार में आ जाता था, बीजेपी नाम अभी बदलेगी नहीं, पहले उसका प्रोपोगंडा करके महौल को गरम करेगी, जब महौल गरम होगा तो कुछ class of voters जो है definitely उनके साथ जुड़ते हैं, वो जो सोय रहते हैं, वो जाते हैं, active होते हैं, कुछ दिन मुद्दा गरम करने के बाद फिर देखेगी कि ये मुद्दा positive way में जा रहा है, तो वो नाम बदल देगी या उस मुद्दे को main election के देगी, तिन तलाग का भी यही हुँ, अच्छा महीने पहले से बहाँ सुरू हुई, जब देखा कि पुरा जनता का दिमाग divert हो रहा है, जनता का दिमाग divert हो रहा है, ये मंचा है BJP, देखे vote bank gain, मतलब आपको अपना, तास्क दो है, एक तो अपने vote bank को स्थिर रखना वो देखे, आदमी या voter जो है sir, वो एक इंसान है और भावना प्रधान होता है, हम सब लोगों के अंदर different तरीके के psychological भावना है बड़ी प्रधान होती है, दूसरी पार्टियां भी तो इसका इस्तमाल करती है, दूसरी पार्टियां भी तो इस्तमाल करती है, सवाल यहां पर BJ भी लेते हैं, तो हो जाते हैं बड़नाम उसी तरीके से, जानबूश का बड़नाम हो रहा है, बीजेपी की तो यह माइक्रो लेवल की एक्सपरटाइज है, वो अच्छे तरीके से यूज करती है, देखिए, आंशर सीट में आंसर लिखना, आप कुछ भी लिख दो पास न दे रहे हैं, तो मैं समझता हूं, इससे मोड़ी मुखता नहीं है, अगर कोई चीज हमने करी है, लोग ही भावनाओ के लिए करी है, आगे, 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 आगे अपने शब्द आपस लिए बावनाओं के लिए जो असली नाम था ठीक है अगर वो जनताओं के जुड़ा हुआ है तो उसका नाम स्चेंज किया गया है उसका ने अच्छी चीज़ है हमें उसमें अप्जेक्शन नहीं है अगर आगर आःओभा यह अगर हमें भुड़ यह जारहा है अगर तूरिस भननने वाला है तो कितने बेफिट होगा कितना रोजगार आएगा होटटल मेने क्या क्या होँगे अच्छी आगया हमानते है आज से पहले भी तो बीजेपी के सरकारते जब यह नाम क्यों नहीं नाम अरीश चौधरी से बदल के सीता राम रख लूँ तो क्या विकास हो जाएगा मेरा भाई क्या राम राज आ जाएगा इससे विपक्षी पार्टियों के चश्में से तुम देख तो रहे शान मौमध क्या वाकिया रोजगार बढ़ेगा बीजेपी का तर्क कि कितना सही है क्या वाकिया रोजगार बढ़ेगा जिले बदलने से पहले बीस पच्चिस थीस हजार कहां कमज़ों हो गया और ठीक है हरी चोदीजैं हरी शोधी जीए क्या वाकिर रोजगार बढ़ेगा नाम बढ़ने नाम कहता हु कर आखिस प्रशाब को ले कर भी कहा जा रहा है कि उनका वो नाम बदला जाए उस पर भी आप 30 लोग दर्ज कर रहे हैं कि उनका नाम भी बदला जाएगा अमिश्या उसके पीचे भी शारा फार्शी सब्द है शासाब को बदलने की बात बदलने की बात इन इन शब्दों से फार्शी उर्दू के ना यह तुमां मुगलों के तो उन्हें बदल लेना जाए अमिश्या जी एक विश्णिश्ण आप से चाहेंगे एक सटीक की वाकिए क्या रोजगार बढ़ेगा जैसा कि यह नाम बदलने को जस्टिफाई कर रहे हैं आप अगर इतना आसान यह होता तो 70 साल से सरकारे काम कर रही है आज भी सबसे पहला काम होता नाम बदलने का इनको माइलेज मिलेगा वह यह होता है कि नाम से होती है उस एतिहासिक जगह का पता चलता है लोगों के दिमाग में एक पर्शेप्शन बनता है हलका फुलका टूरिजम डेफिनेटली बढ़ सकता है लिगे बहुत ज़्यादा इंपक्ट नाम बदलने से एकोनोमी आपकी सूपर एकोनोमी में कनवर्ट नहीं हो जाएगी उसके लिए तो आपको ग्राउ कवाय शुरू हुई प्रदी बढ़ना है जी नाम बदलने जो कवाय शुरू हुई क्या यह तैयारियां देखी गई थी जिसका जिक्र है कि मिश्या साब यहां पकर कर रहा है ठीक है आपके चश्मेस देखूंगा तो फिर आप सिर्फ BJP की बात करेंगे कि मिश्या जी आज थोड़ा राजनीती का स्वरूफ बदला है या फिर वही स्वरूफ है और उसे बार-बार बदलने की कोशिश और बार-बार अपने पक्ष में लाने की कोशिश या BJP की ओर से होती है बेसिक प्रिंस्पर्स तो हमेशा सेम रहते हैं मैंने आपको बताया अकबर ने भी अगर नाम चेंज किया था शोशियो पॉलेटकल और रिलिजियस माइलेज लेने के लिए उसके यही तीन गेन होते हैं ना यह BJP भी कर रहे हैं यही मायावती जी ने भी किया यही कॉंग्रेस ने सारी पार्टियों ने किया कॉंग्रेस ने किस चीज़ का नाम बदला है यह मुद्दे से बाहर की बात है मैं गिना दूगा रही बात जो विकास की बात हम लोग कर रहे हैं देखे बढ़ी सधे हुए तरीके से यह काम करती है नाम बदलने का मतलब क्या है एक टर्म होता है लेकिन नाम बदलने में आपको सिर्फ तारीव दिख रही है बीजेपी का आप राजनीतिक विश्रेशक के तौर पर यहां पर बैट रहे हैं मैं तो बता रहा हूँ ना कि नाम बदलने से विकास या और वो भी जब बदलने पर नहीं कि नाम पर एक परसेंट फर्क पड़ गया विकास पर तो कौन सा बहुत बड़ा फर्क पड़ गया आधे परसेंट पड़ेगा नहीं पड़ेगा सब कुछ हो रहा है जनता के लिए लेकिन जनता के दिल और दिमाग पर पहुंचने के लिए मांसिक संतोफ होगा पब्लिक को एक गर्व की अंभूत ही होगी यह भी एक सैटिस्फेक्शन होता है लेकिन इसका बहुत बड़ा माइलेज या बेनिफिट मिलता है वोट को कंवर्ट करने में जो की च्छा में बादिलक्षा में वो तो प्रधान मंत्री भी जब पहुंचते किसी मंच पर तो जैसे वानार्सी में पहुंचेते तो उन्होंने कहा कि यह उत्सा बचा के रखियेगा 2019 चुनाव नजदीक है हरी चौदी जी कुछ कहना चारा है अभी तोष जी कोई फर्क नहीं पड़ेगा इनोंने क्या समझ रखता है इनोंने हिंदू लोग जिनकी हिंदूों की भावना जूड़ी हुए देवी देवताओं से सबसे इनोंने को बूर्ख समझ रखता है कोई भी लॉलिपॉप हम द देवाद सुन तो जवब क्या है अभी पडल देगी पपलीक का मूर्ख बनाए जाएंगे इन चीजों से देशने चारा है अगर ऐसी सवस्थर चौदरी साहब आपके पास है तो मैं तो अप्रिशेयेंट चलता हूँ अब तो अब तो अखले ही तो भी दिया दारे है क्या जेवी देपताओं के साथ मंदिरों के साथ हम लोग दिखाने के लिए ने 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 दिखाने के लिए ने ने भुर ने लिए अधर नहीं हम भगमान रांका राजनीति के लिए योजनितरे हूं के तो रुव knyla आस्ता तमाम देवी रिप्ताओं के साथ हैं तमाम शीर संकर माराज यह सब हमारे आरादने हैं सब इंदूओं के देह में यह आपका कॉपीराइट नहीं है सबी के हैं ऐसा मत पर और हमारी सोच देगी तो पिर मंदिर के साथ दीजिए ना मिजेपी का स्यास्तों हम सारे लोग इंतिजार कर रहें ना सुप्रीम और के पैसने कांधार गर रहा है अलमिंदे से नाम यहा पर बदले गया है और सभी पार्टिया कहरे कि's दलने को लेकर सियासत हो रहे हैं और जानमूश का बीजेपी यह बार बार कह रहे हैं कि सियासत नहीं होगी विकास होगा लेकिन हिंदू-मुस्लिम की अगर बात यहां शान मुहमत कर रहे हैं तो इसके पीछे कुछ तो लॉजिक है आयुध्या नाम हो जाता है वहां कारोबारी दूसे धर्म के पहुंचेंगे वो कहेंगे अरे यह तो पूरा हिंदुक शेत्र हो गया अगोशित रहा है लेकिन अपने क्रिया कलापों से दिखाते रहते हैं कि हमारा जुकाव यह है और सारा के लिए लड़ने हैं दूसरी पार्डिया नहीं सोचती है तो नो सोचें बीजेपी की बड़ी खास बात है जो प्रशंसा करनी चाहिए यह हर दिन काम करते हैं सर आज नाम के मुद्यों को इतना बड़ा बवाल बनाना बीजेपी के लिए क्लिए क्लिए इंपोर्टेंस है वह ले वह बीजेपी करें